सो हेलो एवरीवन, तो जितने भी Air force के स्टूडेंट्स इस वीडियो को देख रहे हैं जो इस बार का एग्जाम देंगे, ध्यान से देखना इस वीडियो को। मैं यहाँ पर इंपॉर्टेंट GK Questions लेके आया हूँ। यहाँ पर मैं कोई ऐसे क्वेश्चंस नहीं आपसे पूछने वाला हूँ, ना ही कुछ ऐसा सिर्फ पॉलिटी के करवाऊँगा, सिर्फ हिस्ट्री के, ऐसा कुछ नहीं है। रैंडमली जितने भी क्वेश्चंस मैंने अभी छाँटे हैं जो कि आपके एग्जाम में आ सकते हैं वो यहाँ पर लिए हैं। आप पढ़ते रहिए जो आप आपको पढ़ना है, जितना आप प्रिपरेशन कर रहे हो। बस जो भी मैं अभी वीडियो लाऊंगा इन दो से तीन दिन में, प्लीज़ उनको देख लीजिएगा और आप देखेंगे आपको एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आएंगे। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप बस सिर्फ मेरा ही देखिए और कहीं मत जाइए, किसी बुक से मत पढ़िए, आप अपना करते रहिए। बस जो भी मैं वीडियो डालता हूँ डेली दो या तीन, उनको एक बार ज़रूर चेक कर लीजिए। जैसे कि मैं यहाँ पर जीके की वीडियो लाया हूँ, यहाँ से आप अपनी शिफ्ट में आराम से दो से तीन क्वेश्चन एक्सपेक्ट कर सकते हैं। और कैसे आपको क्या-क्या पढ़ना है वो बताने वाला हूँ, क्योंकि आप जितना आपको पढ़ना था वो आप पढ़ लिया, अब वो पढ़ना है आपको जहाँ से कम पढ़ के आप ज़्यादा नंबर आप स्कोर कर सकते हैं। स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए, सब कुछ मैं आ, आने वाली जो वीडियोज़ रहेंगी उन्हें बताने वाला हूँ, तो प्लीज़ उसको मिस मत कीजिएगा। अब शुरू करते हैं इस वीडियो को और इसमें हम लोग जीके देखेंगे। इंग्लिश का प्रैक्टिस सेट करवाया था आज, कल मैं क्या करवाने वाला हूँ वो बता दूँ। कल एंटोनिम सिनोनिम जितने इंपॉर्टेंट लिस्ट है वो मैं खुद करवाऊँगा। वन वर्ड हो गया, एडजेक्टिव हो गया, क्या पैटर्न रहता है Air force में, कैसे आपके शिफ्ट में एग्जाम में आपके क्वेश्चंस आएंगे, वो सब हम लोग उस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो स्टे ट्यून्ड, आप सब्सक्राइब कर लेना चैनल को और नोटिफिकेशन को प्रेस कर लेना ताकि आप लोगों को हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। अभी शुरू करते हैं इस वीडियो को और बा-, बाकी की जो बातें वो हम लोग बीच बीच में करते रहेंगे। ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। Air force day, navy day, army day आपको पता होना चाहिए, रटा होना चाहिए। ये तीन देखिए तीन शिफ्ट में आएगा, रिपीट क्वेश्चंस होते नहीं ना तो नेवी में ना Air force में। और हाँ, बहुत सारे स्टूडेंट्स पूछ रहे थे सर नेवी में इस बार करंट अफेयर नहीं है, आपकी पीडीएफ से नहीं आया करंट अफेयर जो आपने दी थी कि, और इस बार ए, अब देखिए रीज़न मैं बता रहा हूँ क्यों नहीं आया था, क्योंकि नेवी में करंट अफेयर इस बार आया ही नहीं है बिल्कुल। और बहुत स्टूडेंट्स को इस बार का पैनिक हो रहा है कि क्या सर हमारे Air force में भी नहीं आएगा। बिल्कुल ऐसा नहीं होने वाला है। आप, मैं गारंटी लेके कहता हूँ दो से तीन नंबर का आपका करंट अफेयर हंड्रेड परसेंट आएगा। कई शिफ्ट में पिछली बार चार का भी आया और कहीं में दो का, तो एवरेज आप तीन मान के चल सकते हो। पीडीएफ से बाहर नहीं जाएगा, मैं बता रहा हूँ। क्यों? क्योंकि नेवी सिर्फ डिफ्लेक्शन करता है। पिछले से पिछली बार जिन लोगों ने नेवी का एग्जाम दिया होगा उन लोगों को पता होगा एक भी क्वेश्चन नहीं आया था करंट अफेयर। पिछली बार आया था, इस बार फिर उन लोगों ने एक भी क्वेश्चन नहीं दिया। Air force में ऐसा नहीं होता है। अब देखिए Air force डे आठ अक्टूबर को होता है, नेवी डे आपका आठ दिसंबर, चार दिसंबर को होता है, आर्मी डे आपका पंद्रह जनवरी को होता है। ये क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आएंगे किसी भी शिफ्ट में है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर कौन है प्रेजेंट टाइम के? सुनील अरोड़ा हैं, ठीक है। और फिर देखिए तीन चीज़ें नीचे लिखी हुई हैं। दो हज़ार बाईस के कॉमनवेल्थ गेम, इस क्वेश्चन नहीं गेम्स होगा यहाँ पे, तो ये बर्मिंघम में होंगे। और ट्वेंटी ट्वेंटी टू के एशियन गेम्स चाइना में होंगे। और देखिए जितने भी बाकी चीज़, ये मैं आपको कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें बता रहा हूँ जो आपको पीडीएफ में नहीं मिलेंगी। अब मैं पीडीएफ में भी आऊँगा, कुछ यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको दिखाऊंगा। लेकिन देखिए मैं कुछ यहाँ पर स्पेसिफिक बातें नहीं करने वाला हूँ, तो प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक देखें ना, क्योंकि यहाँ पे मैं रैंडमली चीज़ें बताने वाला हूँ जो कि आपके एग्जाम में डायरेक्ट आएंगी, ठीक है ना। अब अगला देखिए 2023 का क्रिकेट वर्ल्ड कप कहाँ पे होगा। ये गारंटी लेके ले लीजिए आप मेरे से लिख के, 100% आएगा। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ आप के में शिफ्ट में आएगा, लेकिन 2 से 3 शिफ्ट में ये आएगा ही आएगा, 100%। जब आएगा तब आप इसका विश्वास करेंगे। और प्लीज़ इन क्वेश्चंस को गलत मत कीजिएगा, क्योंकि 100% आएंगे और ये मैं डिटेल में इसी वजह से बता रहा हूँ। 2023 का जो क्रिकेट वर्ल्ड कप है वो इंडिया में होगा। अब जिन लोगों के पास pdf होगी करंट अफेयर्स की, मैं बता दूँ लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा करंट अफेयर की pdf का। ये जो क्वेश्चन देख रहे हो ना, फ्रेंच ओपन और ऑस्ट्रेलियन ओपन है, ये भी 100% आएगा। देखिए pdf में जितना भी आप क्वेश्चन हैं सभी सुपर इंपॉर्टेंट है, लेकिन मैं ये क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि एक दो लोगों की pdf में मुझे ये एरर सुनने को मिला है कि उनकी pdf में फ्रेंच ओपन में आपका नोवाक जोकोविच दिया और ऑस्ट्रेलियन ओपन में राफेल नडाल। तो इसको आप सही कर लेना, करेक्ट कर लेना। यहाँ पर फ्रेंच ओपन के विनर है राफेल नडाल, ऑस्ट्रेलियन ओपन के विनर है नोवाक जोकोविच। मेल में बात करूँ, फ्रेंच ओपन में फीमेल एशले बार्टी हैं, ठीक है। इस चीज़ को ध्यान से अगर करेक्ट कर लेना, अगर आपकी pdf में मिस्टेक है, जो आपकी स्क्रीन में दिख रहा है वही सही है, ठीक है। अब इस बात को नोट कीजिएगा कि आपके एग्ज़ाम में जो है एक क्वेश्चन डैम से आएगा कि ये बांध कौन सी नदी पर बना है। वो इस वीडियो अभी हम लोग जल्दी से देख लेते हैं कौन कौन से इंपॉर्टेंट है। सभी इंपॉर्टेंट नहीं होते हैं, जो इंपॉर्टेंट है वो आपको करवा रहा हूँ। आप आपकी स्क्रीन में सभी दिख रहे होंगे, सबको एक बार आप बस देख लो, लेकिन यहाँ पर मैं इंपॉर्टेंट बताने वाला हूँ। तो इंपॉर्टेंट है ये उकाई डैम जो आप देख रहे हो। उकाई डैम जो है गुजरात में है, तापी रिवर पे, तापी नदी पे है। और देखिए एक क्वेश्चन इस जो भी मैं अभी करवा रहा हूँ सभी सुपर इंपॉर्टेंट है, आप इसको स्किप नहीं करना है कुछ, क्योंकि एक मैंने बहुत दिनों से इसको एनालाइज मैंने बैठ के किया है तब आपके सामने ला रहा हूँ, ऐसे फर्जी में नहीं है, ठीक है ना। तो जो उकाई डैम है वो गुजरात में तापी नदी पे है। फिर आ जाते हैं आपका जो इंपॉर्टेंट है वो है भाखड़ा नंगल डैम। ये पिछली बार एयरफोर्स एग्जाम में आया था, इस बार भी आ सकता है। हिमाचल प्रदेश और पंजाब बॉर्डर पे है, ये नहीं पूछेगा किस नदी पे है, ये पूछेगा, और यही पिछली बार पूछा था। सतलज नदी पे है, ठीक है। नापता झकरी डैम कहाँ है? ये सतलज नदी पे, ये भी है, ठीक है। उसके बाद आ जाते हैं बगलीहार डैम। बगलीहार है जम्मू कश्मीर स्टेट में, और सॉरी स्टेट अब नहीं रहा, यूनियन टेरिटरी हो गया है। तो बगलीहार डैम जो है चिनाब नदी पे है, चिनाब रिवर पे है बगलीहार, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं आपका है मैथौन। मैथौन जो डैम है वो बराकर बड़ाकर रिवर पे झारखंड में, ठीक है। उसके बाद आ जाते हैं पंचेत। पंचेत भी दामोदर रिवर पे देखने को मिलेगा और ये भी झारखंड में है। तुंगभद्रा, तुंगभद्रा है तुंगभद्रा नदी पे और यह है कर्नाटक में। फिर आपको जो याद करना है वो है कृष्णराज सागर। कृष्णराज सागर ये है कावेरी नदी पर और कर्नाटक में स्थित है। फिर आपको जो याद करना है वो है हम्म, इडुक्की। इडुक्की पेरियार नदी पे है और केरला। इस बार के नेवी एग्जाम में आया था कि पेरियार नदी कौन से स्टेट में, केरला में, ठीक है ना। और ये पेरियार जो एक केरला ईवी रामस्वामी नायकर, उनके नाम पे ये पड़ी है, आपको बताना चाहिए। फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला जो डैम है ये है आपको जो याद करना है गांधी सागर। देखिए सब इंपॉर्टेंट नहीं, इसी वजह से मैं बीच में स्किप करता चल रहा हूँ। पढ़ाने के तो मैं सब पढ़ा सकता हूँ, मेरे को कुछ दिक्कत नहीं, लेकिन आपको दिक्कत होगा याद करने में, तो मैं यहाँ पर इंपॉर्टेंट बता रहा हूँ जो कि आपके एग्जाम में आने की सबसे ज़्यादा चांसेस है। गांधी सागर डैम जो है चंबल नदी पर बना है। अब ध्यान से देखना, जितने भी आप ज़्यादातर सागर डैम देखोगे ना जिनमें सागर लगा होगा वो आपके मध्य प्रदेश में होंगे और चंबल नदी में होंगे। मध्य प्रदेश में तो नहीं होंगे, लेकिन ये चंबल नदी में ज़रूर होंगे अगर जिनमें भी सागर लगा होगा, जैसे गांधी सागर हो गया। अभी हम लोग एक और सागर देखेंगे। फिर आपको जो याद करना है वो है, हम्म, यहाँ पे इम्पोर्टेंट नहीं है कोई। उसके बाद आपको याद करना है सबसे important, super important, Hirakud dam पिछली बार आया था, महानदी पे, न, नदी पे, महानदी रिवर पे हीराकुड डैम, ठीक है। वैगई, वैगई आपकी वैगई नदी पे तमिलनाडु में। उसके बाद मेट्टूर, मेट्टूर आपका कावेरी, ये भी इंपॉर्टेंट है, मेट्टूर डैम जो है कावेरी नदी पे तमिलनाडु में। फिर है टिहरी, टिहरी बांध भी बहुत इंपॉर्टेंट है, सुपर इंपॉर्टेंट है, रट लीजिए, सबसे ऊंचा बांध है और ये भागीरथी नदी पे स्थित है। आपको इतने डैम बस याद करने हैं जो मैंने इस वीडियो में अभी बताया। आपको इनको नोट भी कर सकते हो, उनको रिवाइज भी कर सकते हो। अब मैं इस, अ, मैं आपको थोड़े करवाने वाला हूँ नेशनल पार्क जो इंपॉर्टेंट है। नेशनल पार्क तो बहुत सारे हैं, लेकिन आपको सभी नहीं याद करने हैं, जो मैं आपको ब-, बता रहा हूँ सिर्फ वही याद करना है। दूसरा नंबर वाला देखिए बांदीपुर नेशनल पार्क, ये कर्नाटक में है। कहाँ पर है वही पूछेगा बस, तो बांदीपुर कर्नाटक में है। और आ जाते हैं आगे, और बलफाकरम, बलफाकरम मेघालय में है, ठीक है। बांधवगढ़, बांधवगढ़ आपका मध्य प्रदेश में है। बेतला झारखंड में है। जो इम्पोर्टेंट है वो बता रहा हूँ, अगर हो सके तो नहीं याद है तो नोट करते चलिए साथ साथ। भीतरकनिका उड़ीसा में, ये मैं इम्पोर्टेंट वाले बता रहा हूँ, ठीक है। फिर बक्सा टाइगर रिजर्व, ये आपका वेस्ट बंगाल में है। फिर आपको जो याद करना है वो दचीगम, दचीगम नेशनल पार्क जम्मू कश्मीर में है। फिर जो आपको याद करना है वो है डिब्रू सैखोवा नेशनल पार्क, ये असम में। दुधवा इम्पॉर्टेंट है, उत्तर प्रदेश में है। फिर आपको, आपको जो याद करना है वो है गंगोत्री नेशनल पार्क, ये उत्तराखंड में है। गिर, गिर तो आपको पता ही होगा गुजरात में है। फिर आते हैं, ये इंपॉर्टेंट है, गुइंडी, गुइंडी नेशनल पार्क तमिलनाडु में, ये इंपॉर्टेंट है। और ये देखिए गल्फ ऑफ मन्नार। अभी मन्नार से मेरे को एक चीज़ यहाँ पर याद आया कि भारत और श्रीलंका को क्या अलग करता है, पाक स्ट्रेट उसका नाम है, और जिसको गल्फ ऑफ मन्नार भी बोलते हैं। इस बार नेवी एग्जाम में पूछा भी गया है और मैंने कई बार आपसे बताया भी था पहले कि ये पूछा जाएगा। और अभी मैं सुपर इंपॉर्टेंट जो आपकी एक वीडियो लाऊंगा जीके की, जिसमें कि मैं पॉलिटी के, हिस्ट्री के क्वेश्चंस बताऊंगा, वहाँ से नहीं, उसके बाहर से नहीं आएगा। वैसे तो मैंने पीडीएफ आपको दे रखी है, पीडीएफ के लिंक करंट अफेयर की हो, पॉलिटी की हो और ज्योग्राफी की हो, हिस्ट्री की हो, सबके लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, वहाँ से जाकर आप डाउनलोड कर सकते हो। वैसे तो मैंने शेयर कर दी थी, उनसे बाहर अभी तक नेवी एग्जाम में जितने भी शिफ्ट हुए नहीं आया है, लेकिन मैं उस वीडियो में सुपर इंपॉर्टेंट करवाने वाला हूँ जिनके चांसेस बहुत ज़्यादा हैं, वहीं से आपको देखने को क्वेश्चन मिलेंगे। अगर आपने नहीं भी पढ़ी होगी तो भी आपका काम चल जाएगा, ठीक है।
फिर आगे हैं और मेक श्योर सब्सक्राइब करके रखना चैनल को ताकि आपको आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। अगला देखिए, ये है Hazaribagh national park twenty ninth number देखिए, ये झारखंड में। उसके बाद आपको याद करना है Indira Gandhi wild life sanctuary, ये तमिलनाडु में है। उसके बाद इंद्रावती, ये छत्तीसगढ़ में। जल्दापारा भी आपको पढ़ना है, वेस्ट बंगाल में। जिम कॉर्बेट सुपर इंपॉर्टेंट है, सबसे पहला नेशनल पार्क है इस वजह से, उत्तराखंड में है ये। फिर कान्हा पढ़ना है आपको, ये कालेसार नहीं पढ़ना है, कान्हा पढ़ना है, कान्हा नेशनल पार्क मध्य प्रदेश में है। फिर जो आपको पढ़ना है काजीरंगा, सुपर इंपॉर्टेंट है, काजीरंगा नेशनल पार्क असम में है। क्यों और केबुल लामजो नेशनल पार्क मणिपुर में, ये इंपॉर्टेंट क्यों है? क्यों? क्योंकि ये पहला फ्लोटिंग नेशनल पार्क है इंडिया का, मणिपुर में है, ठीक है। क्योलादेव नेशनल पार्क, ये भी इंपॉर्टेंट है, राजस्थान में। Kanchenjunga national park super important है इस बार के लिए, नोट कर लीजिए। क्यों? क्योंकि ये अभी UNESCO world heritage site mixed, first mixed heritage site of India अभी डिक्लेयर की गई थी, सिक्किम में है ये, ठीक है। और सबसे ऊंचा नेशनल पार्क है इंडिया का, कंचनजंगा नेशनल पार्क। फिर आप आएंगे कुद्रेमुख नेशनल पार्क, ये कर्नाटक में है। माधव नेशनल पार्क मध्य प्रदेश, माधव और ये मध्य, तो याद करने में दिक्कत नहीं होगी। फिर आते हैं महात्मा गांधी मरीन पार्क, तो ये है आपका अंडमान निकोबार। उसके बाद मानस, ये तो महावीर नहीं आपको याद करना, मानस असम में इम्पॉर्टेंट है। फिर अगर आऊँ तो बस इतना ही पढ़ना है आपको, जितने मैंने बताया, इसके बाहर आपका एग्जाम में नहीं आएगा अगर नेशनल पार्क आया। अब बायोलॉजी की वीडियो देख लेना, कंप्यूटर की वीडियो देख लेना, वहाँ से बाहर क्वेश्चन अभी नेवी में भी नहीं गया, एयरफोर्स में भी नहीं जाएगा। थोड़े थोड़े क्वेश्चन है, अस्सी नब्बे अस्सी नब्बे आपको नहीं करने, बस वीडियो देख लीजिए एक बार दो बार, ताकि वो रिवाइज़ हो जाए। और प्लीज़ जो मैं बोलता जा रहा हूँ वो प्लीज़ आप कर लीजिए, जीके में आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। एक मैं वीडियो लाऊंगा रागा के लिए भी, जिसमें कि मैं नॉन वर्बल रीजनिंग करवाऊंगा आपके, सिर्फ उसी का पर्टिकुलर वीडियो होगा, क्योंकि चार से पाँच क्वेश्चन अगर मैं ट्रेंड देखूं तो आ रहे हैं, और वो ट्रेंड के हिसाब से इस बार भी आ सकते हैं। और बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि चार से पाँच क्वेश्चंस या फिर दो से तीन क्वेश्चंस तो आएंगे ही आएंगे। और मैं पूरे जो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट हैं वो उस वीडियो में लाने वाला हूँ, तो मेक श्योर सब्सक्राइब रखना चैनल को। और जैसे अभी बताया पॉलिटी हिस्ट्री के लिए मैं अभी और भी अभी थोड़ा सा काम बाकी है मैं कर रहा हूँ, थोड़ा और एनालाइज कर रहा हूँ पिछले साल के, इस वजह से आपको वीडियो कल पक्का मिल जाएगी, ठीक है ना, जिसमें कि मैं इंपॉर्टेंट चीज़ें बता बता दूंगा, जैसे कि इंपॉर्टेंट क्या है पॉलिटी के लिए, जैसे कि राज्यसभा में कितनी सीटें होती हैं, लोकसभा में कितनी होती हैं, वो सब मैं आपको उस वीडियो में बताने वाला हूँ। इंग्लिश की वीडियो कल मिल जाएगी आपको, जिसमें भी मैं आपको important antonym, synonym, noun, adjective, verb, ये सारे कॉन्सेप्ट आपके क्लियर करने वाला हूँ। और कहाँ से क्वेश्चन आएंगे, जैसे कुछ कॉन्सेप्ट होते हैं नो सूनर दैन वाले, और not also but, ये वाले जो कॉन्सेप्ट हैं इन पे भी क्वेश्चन लाऊंगा, क्योंकि इन पे एक एक क्वेश्चन आता है। मैंने बहुत एनालाइज किया पिछले पाँच छः दिन से, मैं यही एनालाइज कर रहा हूँ। नेवी का पेपर डालता ज़रूर था, लेकिन एयरफोर्स के लिए मैं एनालाइज कर रहा था बैठ के, तो इसका चिंता मत कीजिए, मैं अपनी तरफ से पूरा हंड्रेड परसेंट दे रहा हूँ। अपनी तैयारी करते रहिए, जो मैं वीडियो डालता जा रहा हूँ बस उनको आप देख लीजिए, ठीक है, सुन लीजिए। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, और ऐसा तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कर देना, शेयर कर देना इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा, और सब्सक्राइब कर लेना। टेलीग्राम पे ज़रूर जुड़े रहना, मैं आपको बता दूँ टेलीग्राम पे वहाँ पर मैं important P D F, important audio भी शेयर करता हूँ, जैसे कि कल नेवी के एग्जाम में मैं ऑडियो शेयर कर रहा हूँ दो दिन से, पिछले दिन से, और जो मैं बता रहा हूँ कंट्री उसी की आपकी कैपिटल पूछी जा रही है। मैंने परसों बोली थी ऑस्ट्रेलिया की आएगी, तो कल ऑस्ट्रेलिया की आ गई। मैंने कल बोला था कि इंडोनेशिया की आ गई आएगी, तो आज इंडोनेशिया की आई कैपिटल आपसे। तो मैं इंपॉर्टेंट ऑडियो शेयर करते रहता हूँ, तो प्लीज़ जुड़े रहें। परमार नाम से टेलीग्राम चैनल है, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। धन्यवाद।